आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो, उसे Crop करो और तुरंत Video Solution पाओ डाउनलोड नाओ तो यह जो Phloem Tissue होता है, वह क्या Transport करता है, Plants के जो Nutrients होते हैं, हम के सकते हैं, किसके साथ, Food के साथ के, उसे Transport करता है ठीक है, तो यह तो हो गया Phloem, और उसके अलावा अगर हम बात करें, तो एक और Vascular Tissue होता है Basically, दो Vascular Tissue present होते हैं, Plants के Transport System के अंदर एक तो होता है Phloem, जिसके बारे में मैं आपको बता चुकी हूँ, और एक होता है Xylem तो यह Xylem के ट्रांसपोर्ट करता है दोस्तों, तो Plants के अंदर जो Water Transportation होता है तो प्लांट्स के अंदर जो Water Transportation होता है, फिर हम कह सकते है, Mineral का जो Transportation होता है वो किसके थुरू होता है, Xylem के थुरू होता है, और जो Neutrients और खाना होता है, वो किसके थुरू ट्रांसपोर्ट होता है, Phloem के थुरू ट्रांसपोर्ट होता है Therefore, our answer is Phloem. Thank you